A very good morning to all of you. Radhe Radhe, नमस्कार। कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करता हूं आप लोग बहुत अच्छे होंगे। आज है 26 जुलाई और 26 july 2020 के करंट अफेयर का पर्टिकुलर वीडियो है ये। StarIQ Education में आप सभी का स्वागत करता हूं। अगर आपको मेरे द्वारा पढ़ाए गए किसी भी लेक्चर का पीडीएफ फाइल चाहिए तो आप मेरे telegram channel star I Q PDF को जरूर ज्वाइन कीजिएगा। star iq quiz के नाम से आ, मेरा जो है टेलीग्राम क्विज ग्रुप भी है, आप उसमें भी ऐड होइएगा। आप मुझे फेसबुक और इंस्टा पे star iq education से फॉलो कर सकते हैं। कल मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था, उसका सही जवाब क्या था कि किस सल्तनत कालीन राजा ने अपने अमीरों के बीच उसकी इजाजत के बिना दावत त्योहार को मनाने पर रोक लगा दी थी। तो इस क्वेश्चन का बिल्कुल ठीक आंसर था अलाउद्दीन खिलजी। सी ऑप्शन बिल्कुल ठीक था इस क्वेश्चन का हमारा। जलालुद्दीन खिलजी के ही आ, का ही यह भतीजा था और दक्षिण भारत के अंदर इन्होंने आक्रमण भी किया था। पद्मावती का तो आपको बहुत अच्छे से पता होगा, पद्मावती पे लाइन मारने वाला यही था, ठीक है। और बहुत सारी इसकी लव स्टोरी है, किसी रोज मैं आपको इसके बारे में डिटेल से बताऊंगा, ये इंपॉर्टेंट भी है भाई साहब, ठीक है। चलिएगा, अगला हमारा क्वेश्चन है आज का पहला कि हाल ही में अमला शंकर का निधन हो गया है, वह कौन थी? तो अमला शंकर का निधन हो गया है, वो एक कोरियोग्राफर थी। सी ऑप्शन सही है इस क्वेश्चन का हमारा, जो कि आपको फोटो में दिखाई दे रही है। अच्छा, 2011 के अंदर पश्चिम बंगाल सरकार ने इनको जो है उनकी कला के लिए यानी कि इनकी आर्ट के लिए जो है बंग विभूषण पुरस्कार से सम्मानित किया था। ध्यान दीजिएगा, इस अवार्ड का नाम है बंग विभूषण। अच्छा, जिक्र तो इसमें पश्चिम बंगाल का भी हुआ है, तो पश्चिम बंगाल की राजधानी है कोलकाता। कोलकाता नदी हुगली के किनारे है, ये भी याद रखिएगा आप लोग। चलिएगा, और ममता बनर्जी यहाँ की मुख्यमंत्री है और पश्चिम बंगाल जूट उत्पादन के लिए फेमस है। पश्चिम बंगाल में भारत में सबसे ज्यादा चावल भी होता है। हाल ही में ओला ने किस नाम से वैश्विक ग्राहकों के लिए एंटरप्राइज मोबिलिटी समाधान शुरू किया है? By which name has Ola launched an enterprise mobility solution for global customer recently? तो ग्लोबल कस्टमर रिसेंटली अभी हाल ही में जो है ओला कॉर्पोरेट के नाम से ओला ने एक समाधान शुरू किया है। बी ऑप्शन सही है इस क्वेश्चन का हमारा। इसके तहत क्या होगा, तकरीबन दस हजार जो कॉर्पोरेट उपयोग करता है उनको जो है अट्रैक्ट करेगा भारतीय बाजार। और भारत के अंदर आप सभी को पता है ओला का एक अच्छा खासा बाजार वर्तमान के अंदर भी है। और ओला जो है, ओला के जो सीईओ है उनका नाम भावेश अग्रवाल है और इस जो इसका हेडक्वार्टर है वो कहाँ पे, बेंगलुरु कर्नाटक के अंदर है। चलिएगा, अगला हमारा क्वेश्चन है कि हाल ही में भारतीय जीवन बीमा निगम यानी कि LIC, life insurance corporation of India ने किसके साथ पॉलिसी वितरित करने के लिए एक समझौता किया है? तो अभी हाल ही में recently life insurance corporation of India has tie up with whom to distribute the policy. तो डिस्ट्रीब्यूट पॉलिसी करने के लिए हाल ही में यूबीआई के साथ में समझौता किया है एलआईसी ने। ए ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा बिल्कुल ठीक रहेगा।
कौन सी पॉलिसी जो कि टर्म इंश्योरेंस है, पेंशन है, प्लान है, चिल्ड्रन प्लान है, इन सभी की पॉलिसी को जो है और डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए सुपरमार्केट में उतारने के रूप में काम करने के लिए एलआईसी ने यूबीआई के साथ में समझौता किया है। अब एलआईसी का फुल फॉर्म तो आपने जान लिया, लेकिन इसका हेडक्वार्टर कहां पे है? मुंबई में। अध्यक्ष कौन है इसके? एम आर कुमार है। जिक्र तो यूबीआई का भी हुआ है, पर यूबीआई का फुल फॉर्म क्या है? यूनियन बैंक ऑफ इंडिया है। इसका हेडक्वार्टर मुंबई में है और एमडी और सीईओ का नाम राज किरण राय जी है। जब भी मैंने कहा आपको बैंक आता है तो बैंक की टैगलाइन आपको याद करना बहुत जरूरी होता है। तो यूनियन बैंक ऑफ इंडिया की टैगलाइन क्या है? Good people to good with, ठीक है, good people to bank with, sorry, ठीक है, good people to bank with, ये इसकी टैगलाइन है जो आपको अच्छे से याद रखनी है। हाल ही में कौन micro finance institute network MFIN के सीईओ बने हैं? तो अभी हाल ही में micro finance institute network MFIN के जो सीईओ बने हैं इनका नाम है आलोक मिश्रा। सी ऑप्शन सही है इस क्वेश्चन का हमारा, जो कि आपको फोटो में दिखाई दे रहे होंगे। इनकी नियुक्ति होने वाली है 1 अगस्त 2020 से जो है इनकी नियुक्ति होएगी। अच्छा, माइक्रो फाइनेंस इंस्टीट्यूट नेटवर्क जो इसका हेडक्वार्टर कहां पे है? गुरुग्राम हरियाणा के अंदर है। और एमएफआईएन में दो साल से अधिक समय तक जो है सेवाएं देने के बाद में जो है इस्तीफा दे दिया था किन्होंने? हर्ष श्रीवास्तव ने, ठीक है, हर्ष श्रीवास्तव का ये पदभार संभालने वाले हैं आलोक मिश्रा। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस बैंक ने वित्तीय स्थिरता रिपोर्ट का 21वां अंक जारी किया है? Which bank has recently released the 21st issue of the financial stability report? तो ये रिपोर्ट जारी की है आरबीआई ने, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने, बैंकों का बाप जो कहता है इसके ने ये रिपोर्ट जारी की है। Financial stability development council FSDC report जो है जारी की है, जिसमें बैंकों के विनियम के बारे में, सामुदायिक मुद्दों के बारे में, वित्तीय प्रणाली के बारे में जो है बताया गया है, जोखिम वगैरह के बारे में, समितियों के बारे में सब जिक्र किया गया है। आरबीआई की स्थापना की गई कब है? 1 अप्रैल 1935 के अंदर। इस बैंक का राष्ट्रीयकरण उन्नीस सौ उनचास में हुआ है। हेडक्वार्टर इसका मुंबई में है और इसके 25वें गवर्नर शक्तिकांत दास हैं, ठीक है। अगला हमारा जो क्वेश्चन है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से किस शहर में कार्यक्रम के दौरान मणिपुर जलापूर्ति परियोजना की आधारशिला जो है रखी है? तो मणिपुर जलापूर्ति परियोजना की आधारशिला जो है रखी है इम्फाल के अंदर। मणिपुर का नाम आते आपको इम्फाल तो याद आ ही जाएगा, जाहिर सी बात है। ए ऑप्शन सही है इस क्वेश्चन का हमारा। भाई साहब ने दाढ़ी बढ़ा ली और दाढ़ी का स्टाइल भी चेंज कर लिया, वाह जी वाह। दुनिया तो कोरोना में जूझ रही है, मोदी भाई साहब को स्टाइल सूझ रहे हैं, मार लो स्टाइल, कोई बात नहीं जी, आप हमारे प्रधानमंत्री हो, थोड़े से क्वेश्चन कम बनाया करो मोदी जी, और तो ठीक ही है, कुछ ही मर्जी कर लो, दाढ़ी चाहे तुम पेट तक लंबी कर लो, डेढ़ किलोमीटर लंबी दाढ़ी कर लो, हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है भाई साहब प्रधानमंत्री मोदी जी।
लेकिन प्लीज़ हमारे लिए थोड़े से प्रश्न कम बनाया करो। जब से आप आए हो तब से जड़ी लगा रखी है आपने प्रश्नों की। मनमोहन जी थे तब तक तो एक भी सवाल हमें दिखने को नहीं मिलता था। पाँच साल दस साल में कोई पाँच दस साल सवाल, पाँच दस सवाल ही आए होंगे आगे, आप तो पाँच दस सवाल तो एक दिन में बना देते हो। तो प्लीज़ इतनी हम पे कृपा करो और बेशक आप कुछ मर्जी करो। चलो, इन्होंने किया है इस कार्यक्रम मणिपुर की गवर्नर नजमा हेपतुल्ला, मुख्यमंत्री एन बीरेन सिंह और उनके कैबिनेट के सदस्य इस टाइम पे मौजूद थे। और इसके इस कार्यक्रम से होगा क्या सर? तो इस कार्यक्रम से मणिपुर के अंदर जो है हर घर तक जो है वो नल से पानी जाएगा, ठीक है। अच्छा, मणिपुर का जिक्र हुआ तो मैं आप में मणिपुर को देखिएगा। मणिपुर की कैपिटल इम्फाल है, मुख्यमंत्री का नाम एन बीरेन सिंह है और जनसंख्या कितनी है? सत्ताईस दशमलव दो लाख है और गवर्नर का नाम डॉक्टर नजमा हेपतुल्ला है। इंटरनेट स्पीड में जून में एक सौ सतासी देशों की वर्ल्ड रैंकिंग में भारत कौन से स्थान पर रहा है? अपना तो सबसे नीचे का स्थान ही मिलेगा, वैसे एक सौ उनतीसवां स्थान मिला है हमें। सी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा बिल्कुल ठीक है। एक सौ सतासी देशों में एक सौ उनतीसवां नंबर हमारा आया है। भारत में जो एक एवरेज डाउनलोडिंग स्पीड है वो कितनी है? चौंतीस दशमलव छह सात एमबीपीएस है और अपलोडिंग स्पीड है तकरीबन ग्यारह पॉइंट जीरो एक एमबीपीएस, ये एवरेज है। दुनिया में नंबर वन कौन सा है अभी? स्विट्जरलैंड। इनकी कितनी स्पीड है सर? इनकी तकरीबन एवरेज स्पीड अठहत्तर एमबीपीएस है, अठहत्तर पॉइंट प्लस है, पर आप अठहत्तर याद कर लीजिएगा। फिर सिंगापुर का बात आता है, फिर हांगकांग है, थाईलैंड है, रोमानिया है, ये देश जो है टॉप लिस्ट के अंदर शामिल हुए हैं। सरकार ने आर्मी में महिलाओं को बराबरी का हक देने के उद्देश्य से थल सेना के अंदर कितनी स्ट्रीम को जो है स्थायी कमीशन देने का आदेश दिया है? तो आर्मी के अंदर महिलाओं का पुरुषों के बराबर हक देने के लिए दस स्ट्रीम के अंदर जो है कमीशन के आदेश दिए गए हैं। सी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा बिल्कुल ठीक रहेगा। इन दस स्ट्रीम के अंदर जो है महिला और पुरुषों का हक बिल्कुल बराबर बराबर रहेगा। जैसे सिग्नल स्ट्रीम है, आर्मी एयर डिफेंस है, इंजीनियर है, आर्मी एविएशन है, एजुकेशनल क्रॉप है और उसके साथ में आर्मी सर्विस क्रॉप है, इंटेलिजेंस है, जज है, एडवोकेट जनरल है। इनके अंदर जो है महिला और पुरुषों का हक जो है बिल्कुल बराबर बराबर रहेगा। थल सेना की बात हो रही है, थल सेना के पहले जो जनरल थे उनका नाम जनरल एम करियप्पा है और पंद्रह आपका जो जनवरी है उस दिन आर्मी डे मनाया जाता है, ठीक है। और आर्मी के अध्यक्ष का नाम क्या है? मनोज मुकुंद नरवाने हैं वर्तमान में। और चीफ डिफेंस स्टाफ सीडीएस कौन है? बिपिन रावत है। Legend of chess online tournament के सेकंड राउंड में Vishwanathan आनंद को किस खिलाड़ी ने हरा दिया है? तो Vishwanathan आनंद को हराया है किसने? आ, ये इनका नाम है मैग्नस कार्लसन। ए ऑप्शन सही है इस क्वेश्चन का हमारा। ये नॉर्वे के हैं, मेरे फेवरेट देश नॉर्वे के मैग्नस कार्लसन ने, जो कि वर्ल्ड नंबर वन चेस खिलाड़ी हैं और इनको ऑनलाइन टूर्नामेंट में पहली बार भाग ले रहे हैं। Vishwanathan आनंद को एक पॉइंट पांच से दो पॉइंट पांच एक पॉइंट पाँच और दो पॉइंट पाँच से जो है हरा दिया है। और इस टूर्नामेंट के लिए जो है वो डेढ़ लाख डॉलर की इनामी राशि जो है वो दी जानी थी, ठीक है, डेढ़ लाख डॉलर की इनामी राशि। जो आपको फोटो में दिख रहे हैं यही है Vishwanathan Anand, यही नॉर्वे के खिलाड़ी है जिन्होंने इनको हराया है। चलिए, आप लोगों के लिए क्वेश्चन क्या है? आप लोगों के लिए आज का क्वेश्चन है कि बाबर ने भारत का सबसे शक्तिशाली राजा जो है किसे बताया था? कृष्णदेव राय को, राणा सांगा को, इन दोनों को ही या इनमें से कोई नहीं? डिटेल से बताइएगा जो भी इसका आंसर है। और बाबर के बारे में तो आप यकीनन बताइएगा इनके कौन कौन से युद्ध हुए थे, पहली बार भारत में तोप का प्रयोग कब किया था, कौन किसने किया था, बाबर आया कहां से था, इसकी कब्र कहां पे, इसको पहले कहां दफनाया गया था और बाद में इसको कहां दफनाया गया था, ये भी एक ट्विस्ट वाला क्वेश्चन है, आप बताइएगा। चलिएगा, इसी के साथ आपसे इजाजत लेता हूं। आप हंसते मुस्कुराते रहिएगा। धन्यवाद, कल फिर हाजिर होऊंगा। शुक्रिया।